डर का सफलता से कोई वास्ता नहीं होता और जीवन में मंजिल का कोई रास्ता नहीं होता। आपको जब मंजिल पे पहुंचनी है तो पहुंच ही जाओगे। और हम कितने सफल हुए हैं ये देश के सामने है, तो फिर हमारा क्यों, हम क्यों डरें? हम तो जनता के सामने अपनी बात लेके जा रहे हैं ना, जनता हमारी बात सुन रही है, समझ रही है, देख रही है कि ज़मीन पे क्या हो रहा है। हम तो कुछ इधर उधर कर नहीं रहे हैं। ये जो इंडी अलायंस बना हुआ है, जो मैं पिछले एक महीने से कह रहा हूँ कि बहुत जल्दी इंडिगो बन जाएगा, मतलब हवा में चला जाएगा, धरती से उठ जाएगा ये। इनका शुरू से चरित्र ही ऐसा है कि ये एक दूसरे को निपटाने में लगे हुए हैं। आप बोल रहे हैं कि कांग्रेस ने पंजाब के वर्कर्स की केयर नहीं की। अरे कांग्रेस तो अपने वर्कर्स की बंगाल में अपने वर्कर्स के एक अर्थी पे चढ़ के ही अलायंस किया है। mamata Banerjee के टीएमसी के वर्कर्स ने कांग्रेस के वर्कर्स की हत्या की। अधीर रंजन चौधरी रोज चिल्लाते रहते हैं कि हमारे वर्कर्स की अर्थियों पे पैर रख के ये अलायंस हो रहा है, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ तो खाली जेल ही जा रहा है, क्या बात आप कर रहे हैं, कौन सी बड़ी बात हो गई। हाँ, मरे उड़ेंगे तब भी अलायंस नहीं तोड़ेंगे। ये गांधी परिवार के सत्ता की भूख है, इतनी भूख है कि इनको अपने वर्कर्स की भी कोई चिंता नहीं है। खैर चलिए, इनको निपटाने दीजिए, एक दूसरे को अच्छे से निपटा लेंगे, ये बचा कुचा जनता निपटा देगी इनको। इनका हश्र यही होने वाला है।
रवि जी जी जी।
अभी आप तब देखिए, अभी पंजाब हुआ, बंगाल हुआ, दिल्ली हुआ, अब है बिहार का नंबर, बिहार में होगा, यूपी में होगा, खेल तो तब शुरू होगा। अभी बात कहाँ हुई है ना, इनकी सीट शेयरिंग होगी ना कुछ होगा, ये आपस ही में लड़ भरेंगे।
रवि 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 श्रीवास्तव, आपको लगता है आप आ, आप विरोधी अपनी अपनी सहयोगी पार्टी के विधायक को गिरफ्तार करेंगे और वो विधायक आपके एमपी को जितवाएंगे दिल्ली में और पंजाब में, ऐसा होता है क्या? डॉक्टर अजय आलोक की बात का भी जवाब।
देखिए, राजनीति में अमीश जी, राजनीति में अमीश जी कोई भी व्यक्ति परमानेंट फ्रेंड या एनिमी नहीं होता। राजनीति में ऐसा सोचना भी गलत है कि आप इसको जिताएंगे, आप उसको हराएंगे। अरे अभी गंगा में बहुत पानी बहना बाकी है, अभी तो छह आठ महीने हैं, कौन किसके साथ जाएगा, कौन कैसे सीट एडजस्टमेंट करेगा, क्या करेगी कांग्रेस। केरला में कर चुकी है अपना, उनका निर्णय हो चुका है। और भी राहुल, राहुल जी ने बोला कि हमारा तीन चार राज्यों में हमारा निर्णय हो चुका है। तो लोकसभा के चुनाव आते आते तो पहले अभी तो पांच यही निपट लेते हैं ना, जो ये राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना और जो चुनाव होने वाले पांच राज्यों के, उनसे ही पता लग जाएगा कौन कितने पानी में है।
तो चलिए यही की बात कर लेते हैं। रा, राजस्थान मध्य प्रदेश के अंदर अखिलेश यादव और आम आदमी पार्टी अलग चुनाव लड़ रहे हैं। क्या कोई सीट राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के अंदर कोई सीट कोलैबोरेशन हुआ है इंडिया अलायंस में? इंडिया अलायंस में
अमीश जी, अमीश जी, अमीश जी, अलायंस का जो आप इंडिया अलायंस का जो आपने पढ़ा होगा रिजोल्यूशन मुंबई का, स्पष्ट है उसके अंदर कि ये इंडिया अलायंस केवल लोकसभा चुनाव के लिए है।
जी, केवल लोकसभा के लिए है, उससे पहले विधायक गिरफ्तार होंगे, गाली गलौज होगा, ओके।
वो इंटरनल लेवल पर जो ये चुनाव होंगे या बाईपोल होंगे या कुछ होगा, उसके पहले जो भी होगा वो सब तो राज्यों की अपनी समस्याएं हैं, चलता रहता है वो।
तो सरकार कैसी चलेगी फिर, ये जनता भी देख सकती है। ओके, डॉक्टर अजय आलोक तीस सेकंड में जवाब। तो अपनी कड़ी को मजबूत करने के लिए आपने रमेश बिधूड़ी को टोंक का इंचार्ज बना दिया। डॉक्टर अजय आलोक,
ऐस, ऐसा है कि रमेश बिधूड़ी संगठन का काम आज से नहीं कर रहे हैं। रमेश बिधूड़ी जमीन से जुड़े हुए संगठन का कार्य कर रहे हैं। दो बार एमपी और उसके पहले विधायक रहने के पहले वो कॉरपोरेटर भी थे और भारतीय जनता पार्टी या संघ में काम कर चुके हैं। तो संगठन का काम करने का उनको पर्याप्त अनुभव है। और जहां उनको भेजा गया है
मुस्लिम एमपी को गाली देने का अनुभव कब से है भाई?
टोंक जिले में, और पूरे जिले का प्रभार वहां वो
एक
मुस्लिम एमपी को गाली देने का अनुभव कब से है उनको?
देखेंगे, वहां उनके समुदाय की भी आबादी अच्छी है और वहां पे वहां पे उनके वहां पे उनका अनुभव हमें पार्टी को लाभ देगा।
अमीश जी जरा पूछिए, ये मुस्लिम मुस्लिम एमपी को गाली देने का अनुभव कब से है उनका?
तो उससे दिक्कत क्या है भाई?
नहीं नहीं, ये
रवि श्रीवास्तव शांत,
उससे क्या
कौन सा अनुभव
वारिस पठान
दिक्कत है आपको? अगर हम अपने
है भाई?
आएंगे अब इसके बाद।
क्या नहीं, ये गाली देने, मुस्लिम एमपी को गाली देने का अनुभव कब से है भाई?
संगठन की जिम्मेदारी किसी को दे रहे हैं, क्यों आपका लोकसभा और विधानसभा का विषय अलग हो सकता है, लेकिन संसद की गाली का विषय और टोंक भेजे जाना विषय अलग नहीं हो सकते।
अरे भाई, ये मुस्लिम एमपी को गाली देने का अनुभव कब से है ये बता दीजिए बस।
आप आप विधानसभा में साथ में लड़िएगा, लोकसभा में साथ में रहिएगा, वो आपको सहूलियत है।
नहीं, मुस्लिम एमपी को गाली देने का संसद में वो अनुभव कब से है?
लेकिन रमेश बिधूड़ी संसद में गाली दे वो विषय अलग नहीं है, और उनका टोंक में काम करना अलग विषय है।
वो अनुभव कब से है?
ये कौन सा स्टैंडर्ड हुआ भाई?
नहीं नहीं, मुस्लिम एमपी को,
वारिस पठान,
दोनों विषय अलग अलग है, दोनों
मुस्लिम एमपी को
वारिस
को साथ साथ कंपेयर
गाली देने का
पठान, वारिस
क्यों कर रहे हैं?
अनुभव कब से है वो बता दीजिए।
पठान, वारिस पठान, वारिस पठान ऑन स्क्रीन, वारिस पठान, आप मुंबई से आते हैं और मुंबई फिल्मी नगरी भी है।
मुस्लिम एमपी को गाली देने का अनुभव कब से है वो बता दीजिए।
वारिस पठान को स्क्रीन पे लेकर आइए, अवतरित कराइए।
मुस्लिम एमपी को गाली देने का अनुभव कब से है वो बता दीजिए।
जी जी जी, वारिस पठान, वारिस पठान, आप मुंबई से आते हैं और मुंबई फिल्मी नगरी भी है, और आपको देखकर एक फिल्मी डायलॉग मुझे याद आ रहा है। आज खुश तो बहुत होंगे आप। आपको हमेशा बोला जाता है कि आप बीजेपी की बी टीम है, सी टीम है, ए टीम है, डी टीम है, लगातार आपको सब बोलते हैं। लेकिन अब ये B C D E team सब बीजेपी को जिताने में मदद कर रही है क्या? सब तो कांग्रेस के विरोध में चुनाव लड़ रही है। पॉइंट नंबर वन। और रमेश बिधूड़ी तो संगठन का काम पहले भी करते थे, अब भी कर रहे हैं। बताइए तकलीफ क्या है इसके अंदर?